UPSC prelims question paper analysis. जी हाँ, जाने कैसा रहा आज के दिन यूपीएससी का जो पेपर हुआ उसके एनालिसिस के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। पहले आपको कुछ क्वेश्चनों को दिखाएंगे कि किस तरह से क्वेश्चन पूछे गए थे, उसके बाद आपको बताएंगे कि इस मतलब क्वेश्चन का जो क्वेश्चन पेपर है उसको हम कैसे प्राप्त करें और साथ ही साथ आंसर की कैसे प्राप्त करना है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो में शुरू से अंत तक ज़रूर बने रहें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर करें, ठीक है। तो सबसे पहले देख लें कि प्रश्न किस तरह से पूछे गए थे यूपीएससी की परीक्षा में। लिखा है, भारतीय संविधान के अंतर्गत केंद्रीयकरण किसका उल्लंघन करता है। इसके ऑप्शन हैं, देखिए यहाँ पर लिखा है ऑप्शन, समता का अधिकार, नीति की राज्य नीति के निर्देशक, राज्य की नीति निर्देशक तत्व, स्वतंत्र का अधिकार, कल्याण की अवधारणा। तो ये आपका पहला क्वेश्चन, मतलब एक क्वेश्चन हो गया। दूसरा है यहाँ पर भारत में संपत्ति के आधार की अधिकार की क्या स्थिति है। विकल्प है, या विधिक अधिकार है जो नागरिकों को प्राप्त है, या विधिक अधिकार है जो किसी व्यक्ति को प्राप्त है, या मूल अधिकार है जो केवल नागरिकों को प्राप्त है, या ना तो मूल अधिकार है और ना ही विधिक अधिकार है। उसके बाद एक क्वेश्चन था, भारतीय राज्य व्यवस्था में निम्नलिखित में से कौन सी अनिवार्य व्यवस्था है जो यह दर्शाती है कि उसका संघीय है। ऑप्शन यहाँ पर है आपके, न्यायपालिका की स्वतंत्रता सुनिश्चित है, संघ की विधायिका विधायिका में संगठक इकाइयों के निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं, केंद्रीय मंत्रिमंडल में क्षेत्रीय पार्टियों के निर्वाचित निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं, मूल अधिकार अधिकार न्यायालयों द्वारा प्रवर्तनीय है। उसके अलावा यहाँ भारतीय संविधान के किस अन, अनुच्छेद के अंतर्गत निजता का अधिकार संरक्षित है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। विकल्प अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद इक्कीस और अनुच्छेद उनतीस। आपको इसमें से कितने प्रश्नों का आंसर मालूम है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अब आइए कुछ बातों को विस्तार से पढ़ते हैं और साथ ही साथ जानते हैं कि इसका क्वेश्चन पेपर कैसे प्राप्त करेंगे और आंसर की कैसे प्राप्त करेंगे। तो देखिए हमारे सामने यहाँ पर दैनिक जागरण पेपर की कटिंग है। यहाँ पर लिखा है UPSC Prelims 2021 का पे, पहला पेपर समाप्त, जाने कैसा रहा जीएस क्वेश्चन पेपर और पूछे गए प्रश्न। ठीक है, यहाँ पर लिखा है संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी की सिविल आ, सिविल सेवा परीक्षा सीएसई 2021 के पहले चरण यानी प्रारंभिक परीक्षा के पेपर वन यानी जनरल स्टडीज़ का आयोजन 10 अक्टूबर सन 2021 को सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े ग्यारह बजे के मतलब किया गया। भले ही देश भर में कोरोना महामारी कोविड नाइन्टीन जो है इस महामारी संक्रमण के मामले में कमी आई हो और करोड़ों लोगों का टीकाकरण किया जा चुका है, लेकिन UPSC Prelims 2021 के परीक्षा में सम्मिलित हुए लाखों लाखों उम्मीदवारों की संक्रमण की सुरक्षा के लिए आयोग व्यापक इंतजाम किए गए हैं आयोग द्वारा। ठीक है, ये बात ध्यान दीजिएगा। तो बड़ा अच्छा काम किया गया यहाँ पर।
अब देखिए यहाँ पर दिया गया कि पूछे गए क्वेश्चन पेपर एनालिसिस टॉपिक्स उम्मीदवार उम्मीदवारों की प्रतिक्रिया के आधार पर। पॉलिटी के पंद्रह प्रश्न थे, right to privacy, fundamental rights, legal rights से क्वेश्चन पूछे गए थे। दस बारह प्रश्न साइंस व टेक से थे, एनवायरनमेंट से थे, आ, उसके बाद दस पंद्रह प्रश्न थे एनवायरनमेंट से, ठीक है। करंट अफेयर से दस बारह प्रश्न थे, इकोनॉमिक्स से दस आठ दस प्रश्न थे, आरबीआई गवर्नर से मतलब संबंधित जो था, ठीक है। इतिहास से लगभग दस प्रश्न पूछे गए थे, क्विट इंडिया मूवमेंट, ज्योग्राफी से करंट रिलेट करते हुए पूछे गए थे। तो इस तरह से यहाँ पर प्रश्न पूछे गए थे। तो ये जो मैंने अभी आपको यहाँ पर बताया जो जागरण पेपर की कटिंग है, यदि आप गूगल सर्च मारकर जागरण पेपर का जब इस तरह से जो अब यहाँ पर आपकी हेडिंग आएगी उसी को पढ़ते हुए जाएंगे तो बीच में इन्होंने लिंक दिया है और वहाँ से आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे, साफ साफ लिखा है कि पीडीएफ पेपर वहाँ पर लिखा होगा और आंसर की लिखा होगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको जो है दोनों चीज़ मिल जाएगी। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।